नमस्कार साथियों, मैं डॉक्टर राजेश सर आप सभी का EKLAVYA AGRICULTURE ACADEMY के ऑफिशियल चैनल पर स्वागत करता हूं। हम सभी लोग करंट मुद्दे को लेकर के आगे बढ़ रहे हैं। तो आज आप लोग के बीच में हम एक नए टॉपिक को लेकर के हाजिर है आपके बीच में, और यह मुद्दा इतना ज्वलंत है कि इससे पूरी दुनिया एकदम परेशान है और इससे बचने के लिए पूरी दुनिया प्रयास कर रही है। मतलब हर राष्ट्र अपने स्तर पर भी और पूरा विश्व सामूहिक रूप से भी प्रयास कर रहा है। यह विश्व की एक बहुत बड़ी चिंता है, इसलिए पूरा विश्व बिरादरी इस पे सामूहिक संघर्ष कर रहा है। और यह उसी का एक परिणाम है कि यह सवाल बार-बार यहाँ से प्रश्न पूछे जाते हैं, इसलिए ध्यानपूर्वक इसको देखिएगा, रटिएगा, क्योंकि एक प्रश्न किसी भी एग्जाम में चले जाए जरूर मिलेगा, इसलिए कोई गलती नहीं करेंगे इसके बारे में, ठीक है। और उम्मीद करता हूं कि आप सभी लोग इसको खूब ध्यान करेंगे। तो आइए आज हम लोग समझने का प्रयास करते हैं कि पर्यावरण से संबंधित कौन से प्रमुख दिन और दिवस है जो हमारे लिए, हमारी परीक्षाओं के लिए, हमारे भविष्य के लिए महत्वपूर्ण है। आइए देखिए, इसके पहले संस्था के EKLAVYA AGRICULTURE ACADEMY के द्वारा एफ ओ 2023 का प्री मेंस कम इंटरव्यू का बैच हमारा प्रारंभ हो चुका है। उसमें ऑनलाइन ऑफलाइन किसी भी मोड में जुड़ना है तो आप जुड़ सकते हैं। हमारा एक बैच आपका एफ ओ के रूप में 17 अप्रैल को और फिर आपका 5 जून से शुरू होगा। तो जिन अभ्यर्थियों को इन सभी डेट्स पर संस्था से जुड़ना है, आप सभी का स्वागत है। और बेहतर परिणाम एफ ओ में पाने के लिए आप लोगों को इसमें अगर अभी से आएंगे तो बहुत अच्छी एक स्थिति बनेगी, क्योंकि सारी फैकल्टी हमारी उसमें पूरा प्रयास करती है कि आपको यदि कुछ भी नहीं आ रहा तो अपने ऊपर जिम्मेदारी लेकर कार्य कराने का प्रयास कराती है, क्योंकि उनका प्रैक्टिस अपना जो है जीवन का एक्सपीरियंस है वो आपके साथ काफ़ी शेयर करने का अवसर पा रहे हैं। तो खूब अच्छा करेंगे मेहनत। आइए, आप सभी का स्वागत है। संस्था में टीए या के सुपरवाइजर का बैच रनिंग में है, ऑनलाइन ऑफलाइन दोनों मोड में चल रहा है। यदि किसी भी छात्र को इसमें जुड़ना है तो आपका स्वागत है। आप सभी के लिए संस्था उज्जवल भविष्य की कामना भी करती है। उम्मीद करते हैं कि बहुत जल्द ये विज्ञापन आपको मिले, ऐसा मैं उम्मीद कर सकता हूं। बाकी जो स्थितियां आएगी वो आप भी जानेंगे, हम भी जानेंगे। बीएससी एजी का क्रैश बैच हमारा चल रहा है। हमारा एमएससी एजी का बैच अब इस सत्र का तो लगभग लगभग कंप्लीट है, अब आप अगले सत्र के लिए आप हमसे जुड़ सकते हैं। संस्था में इंडिविजुअल मैथ है, रीजनिंग है, इंग्लिश है, हिंदी है, जीएस है, किसी को भी सिर्फ एग्रीकल्चर है, यदि आप उससे जुड़ना चाह रहे हैं तो आप सभी का स्वागत है। संस्था ये सारी चीजें आपको उपलब्ध कराता है। तो देखिए यहाँ पर आज जो इतना महत्वपूर्ण चीजों को हम आपके समक्ष लाए हैं और इनमें सिर्फ एक चीज को पर्यावरण से संबंधित महत्वपूर्ण बिंदुओं पर हम आपके बीच में उनके डेट और दिवस के बारे में जानकारी करने का हम लोग प्रयास करेंगे। क्योंकि यहां से प्रश्न अगर आप देखेंगे तो एक बार नहीं कई बार पूछा गया है, तो इसलिए इन दिवस को तो नहीं भूलिएगा, क्योंकि ये दिवस बार बार आपसे इस समय ट्रेंडिंग में चल रहे हैं और पूछे जा रहे हैं। तो जो ट्रेंडिंग में है उन्हीं की चर्चा आज हम यहाँ पर करेंगे और उम्मीद करता हूं कि आप भी इसको याद करेंगे। देखिए लिखा है महत्वपूर्ण दिवस, संबंधित दिवस या दिन, ठीक है, तो इनसे संबंधित दिवस या दिन जो है, ठीक है, तो पहले लिखा विश्व नम भूमि दिवस, ठीक है, wetland day, world wetland day, तो कब है? दो फरवरी। इसी का एक दूसरा नाम रामसर साइट है, आपको भी पता है, ठीक है, रामसर साइट, ठीक है। आपसे सवाल मेरा है कि रामसर जो नामक स्थल है उस किस देश में है, ठीक है, किस देश से इसका संबंध है, आप अपने कमेंट के माध्यम से जरूर बताइएगा, ठीक है। आगे देखिए लिखा है विश्व गौरैया दिवस, तो विश्व गौरैया दिवस कब मनाया जाता है? 20 मार्च को, ठीक है। उसके बाद लिखा है विश्व वानिकी, कहीं पर विश्व वानिकी दिवस लिखा रहता है, कहीं पर विश्व वन दिवस लिखा रहता है, तो कब है? 21 मार्च को है। उसके बाद है विश्व जल दिवस, तो विश्व जल दिवस कब है आपका? 22 मार्च को है, ठीक है। और आगे बढ़ेंगे तो आप देखेंगे लिखा है विश्व स्वास्थ्य दिवस, तो विश्व स्वास्थ्य दिवस जो है आपका कब है? 7 अप्रैल को है। उसके बाद है जल संसाधन दिवस, तो जो हमारा जल संसाधन दिवस है वो कब है? 10 अप्रैल को है। उसके बाद देखिए विश्व पृथ्वी दिवस, ठीक है, earth day, world earth day, वो कब है? 22 अप्रैल को है, ठीक है। उसके बाद अब विश्व जैव विविधता दिवस 22 मई को है, और इसको भैया बहुत पूछ रहा है इस समय, ठीक है, इसलिए जरा इस पर फोकस बनाए रखिएगा, ठीक है। उसके बाद देखिए लिखा विश्व कछुआ संरक्षण दिवस 23 मई को है। पर्यावरण दिवस ये सभी लोग जानते हो, बार बार ये कितनी बार पूछा गया है, जो भी कहा जाए शायद कम होगा, ठीक है। विश्व पर्यावरण दिवस 5 जून को है। विश्व भूगर्भ जल दिवस कब है? 10 जून को है। विश्व जनसंख्या दिवस कब है? 11 जुलाई, क्योंकि आपको भी पता है भारत के लिए तो जनसंख्या भी एक बहुत बड़ा वो बन गया है, इससे भी देश को जो है अपने आप को नियंत्रित करना है, ठीक है।
विश्व ओजोन दिवस, कहीं कहीं पर ओजोन दिवस लिखा रहता, कहीं कहीं पर विश्व ओजोन परत संरक्षण दिवस, तो संरक्षण की ही बात होती है, ठीक है। वो कब है? 16 सितंबर को है, ये भी कितनी बार पूछा गया है, आप भी जानते हैं, ठीक है। उसके बाद है विश्व खाद्य दिवस, वर्ल्ड फूड डे, विश्व खाद्य दिवस कब है? 16 अक्टूबर को है। उसके बाद है राष्ट्रीय पक्षी दिवस 12 नवंबर को है। राष्ट्रीय शौचालय दिवस ये पूछा जा रहा है इस समय, इसलिए याद रखना, ठीक है। उसके बाद देखिए लिखा है विश्व एड्स दिवस कब है? 1 दिसंबर को। और अंतरराष्ट्रीय पर्वत दिवस कब है? 11 दिसंबर को। तो ये वो दिवस हमने आपके समक्ष रखा है जिसका संबंध पर्यावरण से है, और आप भी समझ सकते हैं जो पर्यावरण से संबंधित दिवस होते हैं वो कितना आपके एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण होते हैं, इसलिए इनको रट लीजिएगा। और मैं पूरी जिम्मेदारी ले रहा हूं कि यहां से एक प्रश्न आपको मिल जाएगा, इसलिए जरूर रखिएगा। संस्था में किसी भी प्रकार की जानकारी के लिए आप हमारे नंबर चौरानवे पंद्रह पच्चीस पच्चीस बहत्तर पर पच्चीस पच्चीस बहत्तर पर संपर्क करके आप जानकारी कर सकते हैं, ठीक है। तो ये आज का आपका एक छोटा सा पूरा, आइए मिलते हैं अब अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।